सब्सक्राइब लोग नेक्स कुषिजिन नाओ वन थर्ड अफ दे टोटल मार्केट वाल्यू अफ संग्मनी लिमिटेड कंसिस्ट अफ लोन स्टॉक मतलब मार्केट वाल्यू जितनी भी हो उसका वन थर्ड इस लोन यह देट तू थर्ड इस इक्विटी और वन थर्ड जो डेट है उसका कॉस्ट है 10 परसेंट दूसरी एक कवर कंपनी है संग्मनी जैसी ही है सिर्फ संग्मनी में ऐसा है कि except that its capital structure is all equity and its cost of equity is 16 परसेंट यानि अगर आप संग्मनी की बात करो तो इसके overall cost of capital यानि की one third of debt plus two third of equity यानि weight into cost लेकिन अगर अब संग्मनी की बात करो तो इसका overall cost of capital इसमें तो सिर्फ equity है so it's like hundred percent of cost of equity और इसका cost of equity क्या है 16 परसेंट दिया हुए so यह cost of capital बन गया आगे देखो and its cost of equity 16 परसेंट according to modigliani and miller if we ignored a taxation or tax relief on debt capital tax वाला पार्ट भूल जाओ what would be the cost of equity of संग्मनी लिमिटेड यानि की यह निकाल के बताना है अच्छा यह samsui और संग्मनी इक्वल है तो samsui का cost of capital इसका cost of capital बन जाएगा यह one third है यह 10 percent है यह two third है और यह हमको निकालना है है ना easy देखो so 16 is equal to 3.33 plus .6667 two third है नहीं कित्ता आता into cost of equity यह इदर आजाएगा 13.33 sorry 3.33 इसमें से minus हो जाएगा तो कुछ आपका बचेगा 12.67 अगर और उसको अगर आप divide करोगे तो आपका cost of equity आजाएगा 0.6667 19 percent it's very simple आप normally कैसे निकालते थे WACC यह equity लिया यह debt लिया यह 0.6667 है यह 0.3333 है weight यह 10 है यह x ले लिया क्योंकि हमको निकालना है तो यह हो जाते 0.6667 x और यह हो जाते 3.3333 और यह आना चाहिए 16 percent तो यह ऐसे यह 0.6667 x plus this is equal to this तो यह वह equation बना अपना और आपका answer आगया तो कोई दिक्कत नहीं इस question में आपको no down कर लो question को उसके बाद में हम next question पे move on करते हैं बाई बाई स्क्क्री खर एक झालना है तो यह कि अःकी हम तो कर्सक्ता नहीं आपको जह भी आड़ी कर को झालना है यह चालना है टो यह ज़्से ज पर बाई सकता उना है